हरियाणा पुलिस भर्ती की बड़ी खबर, हरियाणा पुलिस परीक्षा तिथि को लेकर बड़ी खबर निकल के आ रही है। इस वीडियो में ग्राम सचिव भर्ती के बारे में भी आपका डाउट क्लियर करेंगे कि ग्राम सचिव भर्ती का एग्जाम कब हो सकता है और कब होगा हरियाणा पुलिस का एग्जाम। क्या जो एचएसएससी द्वारा ऑफिशियल नोटिस के साथ जो एग्ज़ाम डेट जारी की गई थी सत्ताईस और अट्ठाईस मार्च की, इस डेट को एग्ज़ाम हो पाएगा या नहीं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं जानने के लिए तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे चैनल पर हरियाणा के सभी जिलों की ऑनलाइन व ऑफलाइन भर्तियों के बारे में व सभी विभागों की डीसी रेट भर्तियों के बारे में रेगुलर जानकारी प्रोवाइड करवाई जाती है। इसके अलावा एचएसएससी या एचपीएससी का जो भी नया नोटिस आता है उसके बारे में सबसे पहले जानकारी हमारे चैनल के ऊपर उपलब्ध करवाई जाती है। इसलिए सही और सटीक अपडेट आप भी सबसे पहले पाना चाहते हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। चलिए अब सबसे पहले बात करते हैं वायरल खबर की। साथियों, एक दो दिन से ये खबर वायरल हो रही है कि हरियाणा पुलिस सिपाही भर्ती चार स्लैश दो हज़ार बीस एडवर्टाइजमेंट की लिखित परीक्षा प्रशासनिक कारणों के कारण सत्ताईस और अट्ठाईस मार्च 2021 को आयोजित नहीं करवाई जाएगी। ये खबर वायरल करने का कारण साथियों ये है कि आपकी तैयारी को बीच में रोकने के लिए ये खबर वायरल की जाती है, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट के समय जब ये टेंटेटिव एग्जाम डेट जारी की गई थी तभी ये कंफर्म था कि 27 और 28 मार्च को जो हरियाणा पुलिस का लिखित परीक्षा है वो नहीं होने वाली, क्योंकि इन डेटों के अंदर एक डेट को होली का त्यौहार है जो बहुत ही बड़ा त्यौहार है, जिसके कारण त्यौहार के दिन परीक्षा नहीं हो सकती किसी भी कारण से। तो इसका कारण प्रशासनिक नहीं है साथियों, ये है कि इस डेट को जो त्यौहार पड़ेगा तो उसके कारण ये परीक्षा नहीं होनी थी और ये चीज़ तो एडवर्टाइजमेंट निकाली गई थी तभी कंफर्म थी। अब इसके वायरल हो जाने के बाद लोग पढ़ाई पर कम ध्यान देंगे, क्योंकि अब उनको पहले तो डेट दिख रही थी कि सत्ताईस अट्ठाईस मार्च को एग्ज़ाम हो सकता है, लेकिन अब उनको ये लगेगा कि एग्ज़ाम पता नहीं कब होगा, तो उनकी तैयारी पर भी असर पड़ेगा। लेकिन साथियों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अप्रैल या मई में आपका एग्ज़ाम लगभग कन्फर्म समझो, क्योंकि मई के बाद जून या जुलाई के अंदर आपका सीईटी का एग्ज़ाम आ जाएगा। तो सीईटी के एग्ज़ाम से पहले पहले हरियाणा पुलिस का एग्ज़ाम करवाने का विचार बना चुकी है एचएसएससी। और अब बात करते हैं ग्राम सचिव भर्ती की। तो साथियों, ग्राम सचिव भर्ती का एग्ज़ाम मार्च महीने में होने के ज़्यादा चांस बन रहे हैं, क्योंकि सरकार के ऊपर ज़्यादा दबाव है इस भर्ती का एग्ज़ाम करवाने का। तो सबसे पहले एचएसएससी जो भी एग्ज़ाम करवाएगी तो बड़ा एग्ज़ाम सिर्फ और सिर्फ सबसे पहले ग्राम सचिव भर्ती का ही होगा, उसके बाद हरियाणा पुलिस का एग्ज़ाम होगा और उसके बाद HSSC सीईटी का एग्ज़ाम करवाएगी। इसलिए साथियों, आप अपनी तैयारी जारी रखें और आप हरियाणा पुलिस का एग्ज़ाम अप्रैल महीने में ही मानकर चलें। अपने आप को ऐसी नेगेटिव खबरों से दूर रखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।